कि नमस्कार पड़ाम साथ यह फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चलनारुसी फिल्म में तो आईए मैं आज एक वीडियो ले करके आया हूं तो इस वीडियो के माध्याम से हम सीखेंगे कि कोई भी गाना खुझ से कैसे निकाल सकते हैं आईए बने रही वीडियो के लास्ट तक बहुत ही इंट्रेस्टिंग वीडियो है देखिए इसमें हम बात करने जा रहे है उस थाट की वहराग की जो कि दुनिया में कोई भी इसे आजमाता है और यही एक मात्र ऐसा सीड़ी है हरुणियाम दिखने वाले इसे व्योग जरूर करते हैं तो आईए आज मैं मुझे लगा कि यह ट्रिक जो है लोगों तक लाया जाए तो आज मैं इसके उपर कुछ बताने जा रहा हूं तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिए और मेरा यह गारेंटी है कि यह देखने के बाद आप लो हुद है हम बात करते हैं तो पहले काले को इसमें साम आना जाता है जैसे आए पहले सर्गम का रियाज कर लेते हैं इराग बिलावल से जैसे इस प्रकार है इस सर्गम का मैं इसलिए उप्योग बताया हूं इसके अलावा किसी और बटम को टाची नहीं करना है राग बिलावाल का यह ठाट बिलावाल का यह ऐसा यह सर्गम है कि सिखने वालों के लिए बहुत यह आसान होती है इसका जो आब रोकरम है सानी धापा मागारेसा तो साथियों तो इसके अलावा कोई भी दुनिया का कोई भी गाना हम ढूंडते हैं राग बिलावाल में तो इस बटम के अलावा हम दूसरे को टाच नहीं करेंगे क्योंकि हमें सीखना है तो लोग जंजट में इसलिए पढ़ जाते हैं कि इतना सारे बटम जब उनके सामने आता है तो लगता है कि कौन सा बटम में ट्राइ करूं जो कि कोई भी स्वर को हम पकड सकते हैं कोई भी गाने को पकड सकते हैं वह इसा नहीं है आपको ट्राइ वही करना है जिस तरह आग में आप बजाना चाहते हैं जिससे स्केल में आप बजाना चाहते हैं तो इसके लेग पकड़िए जैसे से कि हम सव साल पहीले हमें तुमसे प्यार था हमें तुमसे प्यार था आज भी है और इकल भी रहेंगे तो इसका जो है हमां स्थाई पकड़ते हैं जब हम साथ से इस्टार्ट करेंगे तो इसका स्थाई यह होगा देखिए बात करते हैं जब स्वर ज्यादा उपर होती है तो हमें कहीं न कहीं इसे इतना यह साथ स्वर छोड़ करके कुछ अगले उक्टिब में जाना पड़ता है मतलब मंद्र सत्क से बजा रहे तो तार सत्क में जाना पड़ेगा लेकिन स्वर वही रहेगा इसकेल वही रहेगा आईए जैसे सीड़ी चड़ने के लिए उपर चड़ते हैं तो हमें कितना जोर लगता है चड़ने में जितना जाते तो उतना जोर लगता तो इस तरह गाने में वह इसार रहता है जितना तान बड़ी गाने रहेगी उसमें शुर्थ हमें ताकत लगा करके गाना पड़ता है तो इसलिए हम यह साइड जाते हैं तो आएए मैं स्टाट कर तो हार्मोनियम अगर आपके पास नहीं है तो हमारे डिस्क्रिप्शन में सव साल पहीले हमें तुम से प्यार था जियां में करार ता आज भी है और कल भी रहे एक की कंगली से देखी यह गाना हम ढूंड़ें स्टार्ट के कहां से यहां से सव साल पहीले से ले करके दिरे-दरी चढ रहा है सिदी चढ ने के लिए मैं पहले बता चुका हाँ कि हमें तागत की जरोत होती है हमें कोई भी गाना में तान रहे तो उसे हमें जोर से गाना पड़ता है तो इसलिए जहाँ पे जोर लगएगा हम यह साड जाई के राइट साइड हम अगदी चलते हैं तो हम चड़ती हुए आवाई सुनाई देती है और हम बापस आते तो उतरती हुए तो इसी तरह से देखी आरोह और अब्रोह का परियोग करके हम कोई भी स्वांग को कंप्लीट वजा सकते हैं जैसे इस प्रकार सव साल पहीले सव साल पहीले हमें तुम से प्यार था किलियर उसको है आज आज भी है देखी आज भी है और कल में रहेंगे सारे सुद्धिसवार है राग भिलावल का यहां जो है सारे सुद्धिसवार का उप्योग है इसमें देखी आराम से तो आप देख पार होंगे कि जहाँ पे स्वर उपर है हम यह साड़ी आते हैं थोड़ा नीचे होता हम यही प्रक्रिया को करना है आपके मन में कोई भी गानता नहीं मुझे यह आरा है तुम्हे बजा रहा हूं अपको जो आता है उस्से ट्राइ कीजिए जिसे मानके चलिए तुम दिल की धनकन में रहते हो रहते हो किलियर है आपको जो आता हो जहां से स्टार्ट हो जाए उससे आगे की बटम ट्राइ किजिए उसके पीछे की ट्राइ किजिए इस तुरह से आगे पीछे आगे पीछे करते करते जो है आपकी जो अंगलिया वह चलने लेगे और आपके माइन में वह बटम यह साथ बटम का स्वर सेट हो जाएगा जब तक आप रियाज नहीं करेंगे तब तो कुछ भी संबब नहीं है चाहे आप छोटा से छोटा काम हो या बड़ा से होती है तो इसलिए आप जितना रियाज करेंगे उतना फाइदा रहेगा आपके लिए आई है जलते हैं का गाने की और अंतरे की बात करते हैं उसमें तो इस प्रकार है हुए हुए, हुए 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 छो दो ले अला ले व लेया ले ले लें लज व गतर से इव लगा और भू और बी क्लियर अब भी वहीं आजागा सव साल पहीने हमें तुम से प्यारता तो साथियों यह ट्रिक कैसा लगा आप हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर करके जरूर बताईए और किस तरह के वीडियो चाहिए बभी आप बताईए ताकि मैं आपके इंसा से वीडियो बना सकूँ अगर हमारे चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किये तो कर लिए त नए ट्रिक एक नए तोर तरीका से आप लोग के सामने फिट में उपस्तित रहूंगा अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई नवस्कार पढ़ना हूं